इसे तो बनारस यहां की संस्कृती, घाट और सियासत के लिए मशूर है लेकिन यहां का सबसे खास आकरशन है यहां का खाना और यहां आकर आपने अगर यहां का खाना ट्राइ नहीं किया तो मानों आपने कुछ किया ही नहीं एक बार इन लजीज पकवानों को खाने के बार आप बार बार इने खाने के लिए शिव की नगरी जरूर आएंगे तो चलिए हम आपको बताते हैं यहां के एक बहतरीन फूट जॉइंट के बारे में इस फूट जॉइंट का नाम है काशी चाट भंडार आपने बाजार में कई तरह की चाट खाई होंगी लेकिन टमाटर चाट की खासियत ही अलग है उबले हुए आलू में कई तरह के मसाले मिलाए जाते हैं उसके बाद उसमें टमाटर का गूदा मिलाकर धीमी आँच पर पकाते हैं मिट्टी के कुलण में गार्निश कर गरम-गरम सर्व करते हैं अगर आप बनारस घूमने गए हैं तो टमाटर चाट का स्वाद जरूर चखें यकीन मानिए आप इसके स्वाद के दिवाने हो जाएंगे इस चाट को ऐसे ही नहीं बनाया जाता इसमें अलग-अलग मसालों के साथ साथ ब्याज, तही, ग्रीन वेजिटेबल्स, इत्यादी मिलाए जाते हैं इसकी कई विराइटीज आपको मिल जाएंगे आप यहाँ स्पाइसी, सुीट और सोवर कई तरह के कॉम्बिनेशन्स का मजा ले सकते हैं यहाँ आपको गुगनी चार्ट, पानी पूरी के साथ कई ऐसी चार्ट मिल जाएंगे जुसका मजा आप भारत के दूसरे भागों में नहीं ले सकते अगर आप यहाँ आते हैं तो काशी चार्ट भंडार का स्पेशल चार्ट ज़रूर ट्राइ करें इसमें इस्त्वाल होने वाले मसाले तो सीक्रेट हैं लेकिन इनका स्वाद बिलकुली अलग है और शायद यही खाशित काशी चार्ट भंडार के सीक्रेट मसाले में हैं आपने दही पूरी तो काशी के अलावा और भी कही जगहों पर खाई होगी लेकिन यहां की दही पूरी अपने आप में अलग है क्योंकि यहां दही पूरी को शुद्ध देसी घी में बनाया जाता है यानि सुआद और सेहत का जबुर्दस्ट कॉम्बिनेशन आपको यहां मिल जाएगा तो जब भी आप काशी जाएं काशी चाट भंडार में चाट के मज़े ज़रूर लें अगर आपके शहर में भी कुछ ऐसे स्पेशल फूड जिसे पहचान नहीं मिल पा रही है तो आप हमें मेल कर सकते हैं और हम उसे कवर करेंगे लेकिन व्याद रखिए वो डिश सिर्फ उत्तर परदेशते होनी चाहिए बागी डिटेल के लिए आप हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक कर सकते हैं